भाइयों और बहनों, भारत सरकार राज्य के विकास से देश के विकास के मंत्र पर विश्वास करती है। Rajasthan देश के सबसे बड़े राज्यों में से एक है। Rajasthan भारत के शौर्य, भारत की धरोहर, भारत की संस्कृति का वाहक है। Rajasthan जितना विकसित होगा उतना ही भारत के विकास को भी गति मिलेगी। और इसलिए हमारी सरकार Rajasthan में आधुनिक infrastructure पर सबसे अधिक बल दे रही है। और जब मैं आधुनिक infrastructure की बात करता हूं तो इसका मतलब सिर्फ रेल और रोड ही नहीं होता। आधुनिक infrastructure शहरों और गांवों में connectivity बढ़ाता है, दूरी कम करता है। आधुनिक infrastructure समाज में सुविधाएं बढ़ाता है, समाज को जोड़ता है। आधुनिक infrastructure डिजिटल सुविधाओं को बढ़ाता है, लोगों का जीवन आसान बनाता है। आधुनिक infrastructure विरासत को बढ़ावा देने के साथ ही विकास को भी गति देता है। जब हम आने वाले 25 साल में विकसित भारत के संकल्प की बात करते हैं तो उसके मूल में यही infrastructure एक नई ताकत बनकर के उभर रहा है। आज देश में हर तरह के infrastructure पर अभूतपूर्व निवेश हो रहा है, अभूतपूर्व गति से काम चल रहा है। रेलवे हो, हाईवे हो, एयरपोर्ट हो, हर क्षेत्र में भारत सरकार हजारों करोड़ रुपए निवेश कर रही है। इस साल के बजट में भी भारत सरकार ने infrastructure पर 10 लाख करोड़ रुपए खर्च करना तय किया है।